दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे pensioners और फैमिली pensioners के लिए एक बार फिर से सरकार ने कुछ नए नियम निकाले हैं और ये फैमिली pensioners और pensioners की सहूलियत के लिए है। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें pensioners और फैमिली pensioners के लिए जो है अभी क्या लेटेस्ट अपडेट है, और इसमें हम बात करेंगे कि जो pensioners और फैमिली pensioners हैं उनके लिए अभी जो जो उनके इश्यूज़ आ रहे हैं उनको किस तरीके से रिजॉल्व किया जाएगा। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में जो pensioners और फैमिली pensioners के लिए अभी नया नियम आया है और किस तरीके से ये pensioners के लिए बेनिफिशियल है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, सब्जेक्ट लाइन आप देख सकते हैं, speedy disposal of pension grievances. जितने भी पेंशन ग्रीवेंसेस हैं उनका स्पीडी डिस्पोजल करना, specially lodged by family pensioners and super senior pensioners. जो भी फैमिली pensioners हैं, क्योंकि इनके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि इनके जो भी ग्रीवेंसेस है जल्दी से जल्दी उनका स्पीडी डिस्पोजेबल किया जाए, जल्दी से जल्दी रिजॉल्व किया जाए। और इसके लिए आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी जो है जितने भी पी सी डीज़ हैं, जो भी पेंशन डिस्बर्सिंग अथॉरिटीज़ हैं, सी एस डी हैं, सी एफ हैं, एन ए डी एफ एम है, सबको भेजा गया लेटर, और जिसमें एग्जैक्टली टाइटल मेंशन किया गया है और ये ऑर्डर निकल चुका है कि जो भी pensioners का ग्रीवेंस आता है या फैमिली pensioners का ग्रीवेंस आता है उसको प्रायोरिटी नंबर वन पे उसका जो है रिजॉल्व किया जाएगा, उसको सबसे पहले रिजॉल्व किया जाएगा। और इसके अलावा जो सुपर सीनियर pensioners हैं एटी ईयर्स एंड अबव, उनके लिए जो है ये निकाला गया। इसकी कॉपी भी जो है सभी जितने भी अलग-अलग जो डिपार्टमेंट्स हैं जो कि पेंशन को डिस्पर्स करते हैं उनको भेज दिया गया है, जिससे कि आगे से जो भी कोई ऐसा केस फैमिली pensioners का या सीनियर फैमिली pensioners का आता है तो उनका केस जो है जल्दी से रिसीव किया जा सके। और किस तरह के ग्रीवेंसेज है, कैसे हैंडल करना है, इसका पूरा का पूरा जो है हैंडबुक में क्लियर इन्फॉर्मेशन दिया गया है। और उसी रूल के अकॉर्डिंग जो है जितने भी अभी क्लेम्स या जो भी इश्यूज आएंगे फैमिली pensioners के और जितने भी सीनियर सिटीज़न हैं जो एटी ईयर्स के अबव हैं उनके लिए। दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी pensioners और सीनियर pensioners के लिए, फैमिली pensioners के लिए। अगर वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.